कई लोग खूब मेहनत करते हैं और पैसा भी कमाते हैं, लेकिन कभी भी उनके पास पैसा टिकता नहीं है। घर का वास्तु भी इसका कारण हो सकता है। कभी कभी हम घर में कुछ ऐसी चीजें ले आते हैं जो घर में कलह बढ़ा देती हैं। आइए जानते हैं वो कौन सी चीजें हैं जिन्हें घर में नहीं रखना चाहिए। कांटेदार पौधे। घर के भीतर कांटेदार पौधों को नहीं रखना चाहिए। जिन घरों के अंदर कांटेदार पौधे लगाए जाते हैं, अक्सर देखा गया है कि उन घरों के लोगों की हेल्थ ज्यादातर खराब रहती है। घर में नींबू और इमली का पेड़ नहीं लगा होना चाहिए। ये आपके घर में बीमारी और नकारात्मकता को बढ़ाते हैं। कचरा। आप अपने घर के कचरे को रोज घर से बाहर फेंकें। घर में जमा कचरा रिश्तों में खटास बढ़ा देता है। कहा जाता है कि कचरा घर में ही रखे होने से कर्ज की आशंका बढ़ जाती है। तुलसी का सूखा पौधा। आप अपने घर में सूखा तुलसी का पौधा न रखें। लोग घर में सुख समृद्धि के लिए तुलसी का पौधा लगाते हैं। अगर तुलसी का पौधा सूख जाता है तो इसे किसी मंदिर में जाकर रख दें। पौधे को नदी में भी प्रवाहित कर सकते हैं। सूखा हुआ पौधा घर में मुसीबत ला सकता है। घर में न रखें खंडित मूर्तियां और सूखे फूल। घर में भगवान की खंडित मूर्तियां नहीं रखनी चाहिए। खंडित मूर्तियों से घर में नकारात्मकता आती है। इससे घर में पैसा नहीं टिकता है। ऐसा होने से आपके घर में बीमारियां बढ़ती है और धन की हानि होती है। पूजा की जगह पर एक ही भगवान की एक से ज्यादा मूर्ति या तस्वीर नहीं रखें। बंद घड़ी। अगर आपके घर में घड़ी बंद है तो तुरंत उसे सही करवाएं या बाहर रख दें। घर में बंद घड़ी आर्थिक नुकसान का संकेत है। घड़ी बंद होने से घर में आने वाला अच्छा समय लौट जाता है। घर में बंद पड़ी घड़ी कार्यों में बाधा उत्पन्न करती है और सफलता में रुकावट बन जाती है। टूटी तस्वीर या पेंटिंग नहीं रखें। घर में टूटी हुई तस्वीर या पेंटिंग रखने से वास्तु दोष उत्पन्न होता है। तस्वीर या पेंटिंग कितनी भी अमूल्य क्यों न हो, अगर वो टूटी हुई है तो उसे हटा दें। टूटे फूटे बर्तन घर में दरिद्रता लाते हैं। जिस घर में ये होते हैं, मां लक्ष्मी कभी भी उस घर में प्रवेश नहीं करती।